भक्ति क्या है? BHAGTI YOGA क्या है? योगा क्या है? योगा एक आसन नहीं है। योगा वो है जब हम एक आत्मा या हम एक शरीर हमारी खोज करते हुए वहाँ पहुँचते हैं जहाँ हम हमारी इंद्रियाँ के साथ नहीं पहुँच पाते, जहाँ हम हमारी पांच भूता से नहीं पहुँच सकते। हम पहुँचते हैं जब हम हम नहीं रहते। हमारे में जो अहम है, जो अहंकार है, अंतःकरण है, वो जब सब मिट जाता है, जब चिता चले जाती है, जब वृत्ति चले जाती है और चिता के अंदर क्या होता है, हम हमारी जो असलियत है, जब हम उसको धारते हैं, वो हम कहते हैं अब आप योग में हो। योगा तब होता है जब एक जीवात्मा परमात्मा के साथ एक हो जाती है, और वो हम मरकर नहीं होते। ऐसे नहीं है कि पहले मरो फिर आपकी आत्मा निकलती है फिर जाके आप परमात्मा को मिलते, नहीं। हम जीते जी योगी बन जाते हैं। और योगी का ये मतलब नहीं है कि आप अपना जीवन नॉर्मली जीताओ, कि आप योगी भी हो पर गृहस्थ आश्रम में भी हो, आप सब कुछ कर सकते हो, मगर आपका जो आसन है वो एक योगी का है कि जो भी आप बाहर से कर रहे हो, आपको अंदर हमेशा आप अंदर एक योगी ही हो। हम इसको बोलते हैं जीवन मुक्त होना। जीवन मुक्ति में आप जीते जी मुक्ति पाते हो। और हम मुक्ति कैसे पाते हैं? हर पल में जब हम भगत की तरह जीते हैं। किसकी भक्ति करनी है? हमने हमारी भक्ति करनी है। हम हमारी भक्ति कैसे करते हैं? भोगी बनकर नहीं, ना ही रोगी बनकर, बट योगी बनकर हम अपना ही, अपनी ही भक्ति करते हैं। फिर जाकर हमारी अंदर की शक्ति जागृत होती है। जब हमारी अंदर की शक्ति जागृत होती है, ये भक्ति के दौरान तब जाके हम जीवन मुक्त बन जाते हैं और योगी बन जाते हैं। और ये योगी बनना हम सब में अंदर है, क्योंकि हम सब ही प्रेम है और हम सब एक दूसरे के प्रेम से प्रेरणा लेकर प्रेम भक्ति कर सकते हैं। मगर इसके लिए हमें हमारा अहंकार छोड़ना पड़ेगा। मतलब हमारे जो पंच हम कहते हैं अहंकार, लोभ, मोह, माया, ये सब हमें तंग करती है, राइट? हम जानते हैं, हम सुनते भी हैं, मगर जिंदगी में प्रैक्टिकली डे टू डे जैसे हम जीते हैं, हम ये सब कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं जब माया हमें पल पल दुखी करती है। माया हमें पल पल दुखी करती है तो उसका एक उपाय है, और एक उपाय क्या है? भक्ति करनी। हम किसी की भक्ति कर सकते हैं, हम किसी के ऊपर ध्यान कर सकते हैं, या फिर हम ज्ञाना की भक्ति कर सकते हैं, ज्ञान की भक्ति कर सकते हैं, या फिर हमारे जैसे हमने शिरडी साईं की भक्ति की है। हमारी कहानी बहुत ही पुरानी कहानी है और जो इस जीवन की कहानी है वो ये है, जब हम बहुत ही छोटी सी थी तब से हमें ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस होते थे जहाँ हमें हमेशा लगता था कि जो मैं कुछ सोचती हूँ तो ये सोचने वाली कौन है, क्योंकि मैं अपने आप को देख पा रही हूँ। जब मैं कुछ करती थी मैं अपने आप को देख पाती थी कि मैं कुछ कर रही हूँ, मीनिंग कि हम अपने आप को विटनेस करते, हम अपने आप को बाहर से निकाल कर हम देख पाते हैं हमारा जीवन कैसे चलता है, हमारा जीवन की कथा हम अपने शरीर से निकल कर देख पाते हैं। ऐसे नहीं है कि बस अब आत्मा आत्मा शरीर से निकल रही है, नहीं। हमारी जो एक अवेयरनेस कॉन्शियसनेस होती है उससे हम सब कुछ देखते हैं।
तो मैं ऐसे ही देखती थी। उस टाइम, उस वक्त में हमें अलग अलग सपने आते थे, अलग अलग चीज़ें दिखती थी और उनमें से एक ऐसा भी था कि कोई साधु मेरे साथ हमेशा रहता था और सिर्फ मैं ही उसको देख पाती थी। इसके अलावा एक सुंदर सा नाग हमारे पास ही रहता था, सुनहरा सा गोल्ड कलर का नाग, और वो ऐसे नाग नहीं था, कोबरा था। <clears throat> और हमेशा हमारे पास रहता था। और मैं अपनी मम्मी को बोलती थी कि मम्मी मेरे पास ये हमेशा रहता है। और मम्मी ने बहुत जगह दिखाया कि क्या है आपकी बेटी में, मेरी बेटी ऐसे क्यों कहती है। और ऐसे बहुत जगह थी जो मम्मा को बताती थी कि आपकी बेटी में कुछ है, आपकी बेटी में कुछ या भक्ति है या शक्ति है, कुछ तो है जो इनकी रक्षा करता है या कुछ पुनर्जन्मों से आपकी बेटी के साथ चल रहा है। और फिर मैंने अपनी जीवन गता वैसे ही चालू की। फिर एक दिन मुझे एक तस्वीर मिली हमारी अलमारी से। मैंने देखी कि ये तस्वीर कोई देव की है और उसके गले में सांप है। तो मैंने अपनी मम्मी को बोला, मम्मी मम्मी मुझे मेरा पति मिला है, मैंने इसी के साथ शादी करनी है। और मम्मी ने बोला, नहीं नहीं, ये हिंदुओं का भगवान है जिनमें हम नहीं मानते, क्योंकि मेरा जन्म एक सिखों के घरों में हुआ था, पंजाबियों में। और मम्मी बोलती है, तो मैंने बोला नहीं नहीं, होगा इनका भगवान, पर मेरा तो होगा पति। तो ऐसे करते करते स्कूल में गई, जब जहाँ भगवान का कोई भी नाम लेता था, चाहे अल्लाह का है, चाहे मस्जिद से अजान सुनती थी या चर्च में कोई कुछ बोलता था, बेल बजती थी, तो मेरे मैं रूबरू हो जाती थी हर वक्त। और ऐसी लगन थी कि वो लगन बंद ही नहीं होती थी। मेरी मम्मी मुझे हमेशा कहीं और पर ध्यान कहती थी, इस पर ध्यान दे, उस पर ध्यान दे, और मैं ध्यान देती थी। तो स्टडीज़ में भी मैं ध्यान देती थी, पर फिर भी मुझे हमेशा लगता था कि नहीं, कुछ और भी है। अभी वेट करो पार्ट टू की, मैं अभी वापस आती हूँ।